नमस्ते, मैं Kumar Utpal, Limca book of world record holder, तीस पुस्तकों के लेखक। आज मैं आपको बतलाने जा रहा हूँ कांग्रेस अधिवेशन कब नहीं हुए और कब इन पर प्रतिबंध अंग्रेज सरकार द्वारा लगाई गई और प्रतिबंध लगाने के उपरांत भी कौन-कौन से सम्मेलन हुए, इस पर भी मैं आपको आज परिचर्चा करूँगा। और यह जो है बराबर पूछे जाते हैं क्योंकि बहुत सारे बच्चे नहीं जानते हैं कि किस साल यह अधिवेशन नहीं हुआ और किस साल प्रतिबंधित करने के बावजूद भी आपको कांग्रेस अधिवेशन हुआ और किस साल कुछ खास परिस्थिति के कारण, वह परिस्थिति क्या थी जिसके कारण अधिवेशन नहीं हुआ, जबकि 1885 से लेकर के देश आज़ाद तक आपको लगभग हर एक साल हुए हैं और कुछ तो आपको विशेष अधिवेशन भी हुए हैं जिसकी बारे में आप सब लोग जानते हैं। आइए मैं शुरू करने जा रहा हूँ। 1930 1930 में आपको सविनय अवज्ञा प्रारंभ होने के कारण कोई अधिवेशन नहीं हुआ। 1935 में अधिवेशन नहीं हुआ था, 1935 में अधिवेशन नहीं हुआ था, यह ध्यान रखेंगे। 1941 से 45 तक अधिवेशन नहीं हुए और अबुल कलाम आज़ाद छह वर्षों तक अध्यक्ष बने रहे, क्योंकि 1940 के रामगढ़ में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव प्रारूप आपको इनके द्वारा बनाया गया था। तो यह जो है एक बात आपको इसी दरमियान मैं बता देना चाहता हूँ, ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के साथ दो प्रश्न बराबर पूछे जाते हैं। एक नंबर वन कि यह सबसे कम उम्र के यह अध्यक्ष बनने वाले थे और दूसरे में सबसे अधिक समय तक यह अध्यक्ष रहे। मेरे कहने का मतलब यह है क्योंकि जब यह आपको 1940 में बने उसके बाद से एक ही बार 1940 के बाद से, क्योंकि उस समय क्विट इंडिया मूवमेंट हो गया था, छः वर्षों तक यह कंटिन्यूड रहे हैं। तो यह जो है और 1906 वर्ष तक रहे तो उसके बाद 1946 में ही सम्मेलन हो सका। तो आप समझिए छः वर्ष तक, तो सबसे अधिक समय तक रहने वाले आपको मौलाना अबुल कलाम आज़ाद रहे और सबसे कम उम्र के अध्यक्ष बनने वाले भी यही थे, इसको ध्यान में रखेंगे। मैं आपको बता रहा हूँ उन्नीस सौ सैंतालीस में जिस साल हमको देश की आज़ादी मिली उस साल भी कांग्रेस का अधिवेशन नहीं हुआ है। यह एक बड़ा प्रश्न बनता है कि जिस साल हम खुशियाँ मना रहे हैं उस साल हम लोग नहीं कर रहे हैं, जिस साल हम लोगों को कष्ट था, हम लोग प्रताड़ित थे और उस साल हम लोगों ने मनाया है। कष्टों में भी हम लोगों ने सुख की अनुभूति लिया है, लेकिन जब सुख आया उस साल हम लोग नहीं कर सके। यह एक बड़ा प्रश्न चिन्ह उठ खड़ा होता है और इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं और बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि जरूर हुआ होगा। तो इसलिए आपको ध्यान मैं कराना चाहता हूं कि 1946 के मेरठ अधिवेशन में और जेबी कृपलानी अध्यक्ष हुए थे। वही जेबी कृपलानी जो चंपारण आंदोलन में शुक्ल जी के साथ शुक्ल जी के साथ गांधी जी जब मुजफ्फरपुर स्टेशन पर आए तो यही कृपलानी जी उनका ईगरली वेटिंग कर रहे थे, प्रतीक्षारत थे और उस रात में उनका स्वागत किए, रिसीव किए और उसके बाद आगे बढ़े। और यह कृपलानी जी बीपीएससी के लिए महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि यह जो है आपका प्रथम ही नहीं, यह जो है द्वितीय बार भी जीते हैं और यह जो है आपको सीतामढ़ी जो हम लोगों की धरती है, हमारे घर भी वहीं पास में ही है, तो उसी सीतामढ़ी से यह आपको प्रथम बार आपको एमपी भी हुए थे। तो यह भी प्रश्न है, प्रजा सोशलिस्टिक पार्टी के रूप में इन्होंने स्थापित किया था और यह जो है मुजफ्फरपुर कॉलेज में अंग्रेजी के प्राध्यापक भी रहे हैं। तो इसलिए बिहार से इनका काफ़ी गहरा रिश्ता रहा है, इसलिए यह प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं, इसलिए मैंने इसकी चर्चा कर दिया है। तो स्वतंत्रता के एक प्रश्न और भी पूछे जाएंगे, बराबर पूछे जाते हैं कि स्वतंत्रता के समय यह कौन कांग्रेस के अध्यक्ष थे। तो 1946 में जो हुआ, 1947 में नहीं हुआ, तो 1947 तक यही रहे। जब देश आजाद हुआ तो उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष 15 अगस्त के समय कृपलानी जी ही अध्यक्ष रहे। और आपको बता देते हैं कि स्वराज संबंधी अगस्त प्रस्ताव इसी अधिवेशन में पारित हुआ था। आजाद हिंद फौज के कैप्टन मोहन सिंह और जनरल शाहनवाज खां के अधिवेशन, इसी अधिवेशन में उत्कृष्ट तम प्रदर्शन किया गया। लेकिन वैचारिक मतभेद, पंडित नेहरू से वैचारिक मतभेद के कारण इन्होंने नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में त्याग पत्र दे दिया कृपलानी जी। और आपको मैं बता दे रहा हूं, यह जो रिजाइन दिए, रिजिग्नेशन देने के बाद फिर एक बिहारी ही वह पद ग्रहण करते हैं, वह अध्यक्ष बनते हैं और वह डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है। तो ये भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो कई प्रश्न हैं, यह बहुत छोटा वीडियो मैं बन, बनाया हूं, लेकिन इससे कई प्रश्न और कई कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। आप लोग इसको ध्यान में रखें। मैं आपको बता रहा हूं, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन जब हुआ था, प्रथम और तृतीय में तो कांग्रेस ने पार्टिसिपेट नहीं किया, लेकिन द्वितीय में आपको जब गोलमेज सम्मेलन हुआ तो गांधी जी कांग्रेस के प्रतिनिधित्व के रूप में अन्य अन्य लोगों के साथ उनके ही नेतृत्व में वह यह सम्मेलन में भाग लेने के लिए राजपूताना नाम के जहाज से वह गए। साथ में एनी बेसेंट भी थी, साथ में सरोजनी नायडू कांग्रेस की महिला सदस्य के रूप में गई हुई थी, अन्य लोग भी थे और गए। लेकिन वहां पर क्या हुआ कि उनको खाली बैरन लौटना पड़ा। खाली बैरन लौट जब लौटना पड़ा तो यह जो है सो उन उसके बाद से यह सोचे कि सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया जाए। तो कांग्रेस ने क्या किया, कांग्रेस ने अपनी पूरी ताकत के साथ शुरू किया, उनकी बातों को ध्यान में रख के, लेकिन अंग्रेज ने उनका प्रबल विरोध कर दिया और यहां तक कर दिया कि अवैध घोषित कर दिया। और अवैध घोषित ही नहीं कर दिया, इनके कार्यालय एवं कोष पर अधिकार भी कर लिया। समाचार पत्रों में जो राष्ट्रीय समाचार पत्र थे उसमें लिखित सामग्री पर इनकी पैनी दृष्टिकोण अंग्रेज की हो गई। अब बड़ी मुश्किल हो गया। तो दो साल आपको बता रहे हैं 1932 और 1933 में सरकार द्वारा अधिवेशन पर प्रतिबंध लगाया और प्रतिबंध लगाने के बावजूद भी कांग्रेस ने आपको सम्मेलन किया। और उस सम्मेलन के बारे में यह जानेंगे कि प्रतिबंधित होने के बावजूद भी कांग्रेस ने सम्मेलन किया और 1932 में दिल्ली में यह सम्मेलन हुआ। पंडित मदन मोहन मालवीय जो यहाँ पर आप देख रहे हैं, मैं आपको यह जो है पंडित मदन मोहन मालवीय जी हैं और यह पंडित मदन मोहन मालवीय जी को 1932 में इनको अध्यक्ष घोषित किया गया। जो ही अध्यक्ष घोषणा इनकी हुई तो ये क्या हुआ कि यह इनको जेल में ठूस दिया गया। और अब यह कांग्रेस लोग सोचे कि ऐसे कौन व्यक्ति को रखा जाए जिससे अंग्रेज उसको पहचान ही नहीं पाए, तो उस नहीं पहचान पाए पाए जाने वाले में अमृत रणछोड़ दास सेठ को कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया और वही बने।
फिर मैं बता रहा हूँ 1933 के कलकत्ता अधिवेशन की बात बतला रहा हूँ, ठीक है ना। यह तो दिल्ली की बात है। कलकत्ता अधिवेशन में फिर से पंडित मदन मोहन मालवीय जी को घोषित किया गया। पंडित मदन मोहन मालवीय जी गुप्त रूप से जब उस जगह पर पहुँचने वाले ही थे, एस्प्लेनेड जगह था जो कलकत्ता का आप जान ही रहे हैं, एस्प्लेनेड बहुत फेमस है, आज भी फेमस है। एस्प्लेनेड जगह पर जहाँ वहाँ आयोजन होने वाला था, जस्ट कुछ कदम पर वो पहुँचने ही वाले थे कि खुफिया विभाग लगी हुई थी और इनको पकड़ लिया, पकड़ लिया गया और इनको जेल में ठूस दिया गया। तब आप स्थल पर अब क्या हो भाई, कौन अध्यक्ष बने? तो ऐसे आदमी को अध्यक्ष बनाना था जिसको अंग्रेज पहचान नहीं सके, और ऐसे आदमी को बनाना था। एक और बात गुर बातें थी कि महिला को बनाया जाए, और वो भी महिला अंग्रेज महिला हो तो और अच्छा है। तब खोजी खोजा गया तो आपको मैं बता दे रहा हूँ, यतेन यतीन्द्र सेन गुप्त की पत्नी जो थी नेली सेन गुप्त थी, नेली ग्रे जिनको कहा जाता था। वह नेली ग्रे जो थी भारतीय मूल की विदेशी महिला जिनसे शादी हुआ था, कैम्ब्रिज वासी थी। एक तो अंग्रेज, दूसरे में वह महिला, तीसरे में कोई पहचानता नहीं था। तो यह कार्यकारी अध्यक्ष बनी और अध्यक्ष बनने के बाद आपको यह जो है सो बहुत अच्छा कार्यक्रम हुआ। तो दो बार यह जो है सरकार के प्रतिबंध के बावजूद भी उन उन्नीस सौ बत्तीस में, 1933 में, 32 में आपको दिल्ली में, 1933 में एस्प्लेनेड कलकत्ता में यह किया गया था। और उसी में हरिजन सेवक संघ का गठन किया गया, उसी में हरिजन पत्रिका का प्रारंभ किया गया। और यह जो है, और 1942 में भी भारत छोड़ो आंदोलन के कारण कांग्रेस को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया था। तो मैं यह बात आप यह, यह आप जान लीजिए कि 1932-33 में प्रतिबंध के बावजूद भी हुआ था, 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन गैर कानूनी घोषित कर दिया गया था, उस साल नहीं हुआ था। तो यह ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।